अपने विचार प्रस्तुत करूँगी महोदय, दर्द हद से तब गुजरने लगता है जब मेरी आखों के सामने ताज, पुलवावा, 36 गड में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर और कश्मीर की खून से सनी लाल रंकी सडकों के दरश्य सामने आते हैं उस पर मेरे प्रतिपक्षी महोदय का कहना ये कि मानवा दिकारों के अनुपानला करते हुए देश से उगरबाद और आतंग बाद को समात किया जा सकता है महोदय आप तो हमारा तिरंगा जंडा भी हमसे ये पूछने लगा है कि क्या बात है भारत आज कल फेहराने से जादा मैं कफन में दफनाने के क्यूं काम आ रहा हूँ महोदय फिर दे तो उस दिन फट गया जब बुड़ी मा अपने बेटे के चित्रों को देख कर बोली कि साहब आप तो भरती में एक इंच भी कम नहीं लेते मैं आधा शरीर कैसे ले लूँ महोदय आज इन मानवा धिकारों के कारण इन आतंक्यों के बंगलों की आखाओं की नाकफनी हसती है और शहीद हुए हमारे जवानों के आंगन की तुलसी रोती है जब एक शहीद हुए जवान की विद्वा की वेदना चिक चिक कर ये कहती है कि प्यार भी भरपूर गया, मांका सिंदूर गया, नन्य नोनिहालों की लंगोटियां चली गई, छोटी छोटी बेटियों की चोटियां चली गई, और आप के लिए तो एक आदमी मराहसाहब, मेरे घर की तो रोटियां ही चली गई, बहुत है, किसी भ जवान इस कदर बंधे हुए हैं कि अपनी ड्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं क्यूंकि महोद है भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े होने का डर सता रहा होता है वो ये जानते हैं कि चाहिए एक उगरवादी की राइफल से निकलने वाली ग ना तो ये समाज हमें छोड़ेगा नहीं तिल का तार बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी और महोद है मानवादिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ देना कोई वीरता नहीं एक आत्म हत्या है क्यूंकि महोद है फूल को श्रिंगार दो ये मुम्किन नहीं और एक वीर को जहनकार दो ये मुम्किन नहीं जो हाथ बांदे सेना के ऐसे मानवादिकार का पालन समभब नहीं महोद है आज सत्यनिष्ठा के मार्ग पर चलते हुए भी हमारे देश का जवान इन आतंकबादियों इन पत्थर वाजों से डरता है क् वो जानता है कि उसकी राइफल से निकलने वाली गोली अगर टारगेट को हिट नहीं भी करेगी तो अभी 400 मिटर तक जाएगी और यदि इस बीच वो किसी निर्दोश को लग गई तो महोदय हमें अपनी नौकरी से हाथ तक दोना पड़ सकता है और महोदय अपनी नौकरी को बचाने की खातिर एक जवान आज यह सोचता है कि चाहे साप मरे या ना मरे परन्तु लाठी नहीं तूटनी चाहिए क्योंकि आज हमारे देश के हाला कुछ ऐसे हो गए हैं कि चिरागों को हवाओं में उच्छाला जा रहा है हवाओं पर भी रोब डाला जा रहा है अरे हम तो बुनियाद है अंत्रिक सुरक्षा की और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है मोदे जब पुलवाम हमी 44 जवान सहीद हुए 36 गड़ में 76 जवान सहीद हुए तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमारे पक्ष में आकर खड़ा नहीं हुआ क्या कहा था उस देश द्रोही ने कि तुम एक अफजल को मारोगे हर घर से अफजल निकलेगा तो मैं भारत की बेटी अपनी भाति सेना की तरफ से आज ये ऐलान करती हूं कि उस घर में घुसकर मारेंगे जिस घर से अफजल निकलेगा वो कोख नहीं पलने देंगे जिस को से अब जल निकलेगा उठो देश के वीर जवानों तुम सिंग बनकर दहार दो और एक तिरंगा जंडा उसका नहीया के सीने में गार दो महोदै अंत में अपनी वानी को विराम की और ले जाते हुए मैं सर्फ इतना ही कहना चाहूँगी कि मुझे अफसोस है अपने देश की नियाएक प्रकर्या पर जहां आज भी रात के बारा बजे अजमल कसाब जैसे आतंकी के लिए सरवोज नियाले के दरवाजी खोल दिये ज जाती सीमा पर गोलों के आगे धर्ती के घोर गुहां से को एक सूरज ही हर सकता है क्योंकि एटम बम से रक्षा के बाल एटम बम ही कर सकता है जैहिंचे भरत